हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Salesforceshiksha में। आज हम तीसरा सिनेरियो कवर करने जा रहे हैं रिकॉर्ड ट्रिगर फ्लो का, जिसमें हम क्या करने वाले हैं, prevent deletion of contacts when account is deleted. जब अकाउंट मेरा डिलीट हो रहा है तो मुझे उस टाइम पे उसके रिलेटेड जो कॉन्टैक्ट हैं उनको डिलीट होने से बचाना है। देखते हैं कैसे हम फ्लो से इसको कर सकते हैं। तो दोस्तों Salesforce में मैंने लॉगिन कर लिया है, आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे अकाउंट का मैंने फ्रंट व्यू, फ्रंट एंड वाला व्यू ओपन किया हुआ है। तो यहाँ पे देखने वाली चीज़ क्या है गाइस, देखने वाली चीज़ ये है, जब मैं ऑब्जेक्ट मैनेजर पे जाके और कॉन्टैक्ट यहाँ पे टाइप करूँगा और मैं कॉन्टैक्ट ओपन करूँगा, फील्ड्स एंड रिलेशनशिप में जाऊँगा, तो मैं देखना चाह रहा हूँ कि कॉन्टैक्ट का अकाउंट के साथ क्या रिलेशनशिप है। तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो तो अकाउंट के साथ कॉन्टैक्ट का क्या रिलेशनशिप है, लुकअप। तो लुकअप में तो गाइस मुझे इस फ्लो की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए, क्योंकि लुकअप में तो ऐसा होगा ही नहीं कि अगर पेरेंट डिलीट हो रहा है तो चाइल्ड डिलीट हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। बट इस ये केस मैंने, ये सिनेरियो मैंने क्यों लिखा हुआ है यहाँ पे, क्योंकि अकाउंट और कॉन्टैक्ट एक स्पेशल टाइप का रिलेशनशिप शेयर करते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ गाइस। जैसे कि मेरा ये एक कॉन्टैक्ट है इशिता मित्तल के नाम से, इसको मैं ओपन करता हूँ और इसके रिलेटेड में भी कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं है, सॉरी अकाउंट है मेरा इशिता मित्तल के नाम से, रिलेटेड में कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं है। मैं यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट बना देता हूँ, क्रिएट कर देता हूँ। सपोज मैं यहाँ पे मिस्टर, अ, अमन सिंह के नाम से मैं एक कॉन्टैक्ट यहाँ पे बना देता हूँ, ठीक है, और इसको मैं सेव कर देता हूँ। तो रिलेशनशिप मैंने बैकएंड में दिखाया, लुकअप वहाँ पे शो हो रहा था, और मैं इस कॉन्टैक्ट को यहाँ पे न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ। तो ये अमन सिंह के नाम से मैंने कॉन्टैक्ट बना दिया, ओके, तो ये मेरा कॉन्टैक्ट बन गया। अगर मैं अब, अ, इस वाले अकाउंट को डिलीट करूँ तो मेरा ये डिलीट नहीं होना चाहिए, क्योंकि बैकएंड में तो रिलेशनशिप लुकअप दिखा रहा है। तो एक बार इसको डिलीट करके देखते हैं। तो अगर मैं इस अकाउंट को डिलीट करता हूँ और ये अकाउंट मेरा डिलीट हो गया गाइस, और इस पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। ओह, तो ये क्या हुआ, ये मेरा कॉन्टैक्ट कैसे डिलीट हो गया। मैं यहाँ पे अगर कॉन्टैक्ट पे जाऊँ और अमन को यहाँ पे सर्च करूँ, अमन सिंह, तो मेरा कोई भी कॉन्टैक्ट मुझे यहाँ पे नहीं मिल रहा। We can not find element associated with the prompt. तो ऐसा क्यों हुआ, ये लुकअप होने के बावजूद भी इसका रिलेटेड कॉन्टैक्ट क्यों डिलीट हो गया? क्योंकि गाइस अकाउंट और कॉन्टैक्ट एक रिलेशनशिप शेयर करते हैं, जो एक स्पेशल टाइप का रिलेशनशिप होता है, जिसको बोलते हैं लुकअप कास्केड डिलीट। इसमें क्या होता है कि भले ही वो लुकअप दिखा रहा है रिलेशनशिप, बट वो डिलीट कर देगा। क्या डिलीट कर देगा गाइस? कॉन्टैक्ट को, जब अकाउंट को मैं डिलीट करूंगा। तो लुकअप का मतलब फिर क्या हुआ, सपोज करो मैं यहाँ पे अगर न्यू पे जाऊं और मैं कॉन्टैक्ट यहाँ पे कोई क्रिएट करने की कोशिश करूं, मिस्टर रमन सिंह के नाम से सपोज मैं कोई कॉन्टैक्ट बनाता हूँ, तो अगर ये इस तरीके का रिलेशनशिप है कि पेरेंट डिलीट हो रहा है तो चाइल्ड भी डिलीट हो रहा है, तो उस तरीके के रिलेशनशिप को हम मास्टर डिटेल बोलते हैं। और मास्टर डिटेल में आपको पता है कि जो आपकी रिलेशनशिप वाली फील्ड होती है वो मैंडेटरी होती है, ठीक है, उसके बिना आप रिकॉर्ड क्रिएट नहीं कर सकते चाइल्ड का। तो यहाँ पे अगर मैं इस कॉन्टैक्ट को क्रिएट करने जाऊँ तो यहाँ अगर आप, आप देखोगे अकाउंट नेम ये मेरा मैंडेटरी होना चाहिए, ठीक है, बट अगर मैं इसको सेव करूँगा तो इसने तो मुझे सेव करने दिया, इसने तो इस वाली पर्टिक इस पेरेंट वाली फील्ड को मैंडेटरी नहीं मुझे अलर्ट दिया। तो ये है तो लुकअप, देखो लुकअप है जब भी उसने मुझे सेव करने दिया, बट एक स्पेशल टाइप का रिलेशनशिप है, इसलिए वो क्या करता है जब पेरेंट डिलीट होता है तो आपके कॉन्टैक्ट भी डिलीट हो जाते हैं। ये इंटरव्यू में पूछा जाता है ये सिनेरियो ये कि किस तरीके का रिलेशनशिप वो शेयर करते हैं आपस में, ठीक है गाइस। तो अभी क्या हुआ, मैंने आपको बताया कि लुकअप कास्केड डिलीट है, इसलिए क्या हुआ जब मैंने अकाउंट डिलीट किया तो कॉन्टैक्ट भी डिलीट हो गए। तो अब मुझे एक सिनेरियो बनाना है, एक फ्लो बनाना है जिसकी वजह से मैं इस चीज़ को प्रिवेंट कर सकूँ। तो मुझे क्या करना होगा गाइस, बैकएंड में जाके यहाँ पे फ्लो टाइप कर लेना होगा, फ्लो, और ये रिकॉर्ड ट्रिगर फ्लो होगा हमारा। तो न्यू फ्लो के बटन पे आप क्लिक करोगे, ये थोड़ा लोड हो रहा है अभी, रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो ये रिकॉर्ड ट्रिगर फ्लो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया, क्रिएट पे गए, यहाँ पे ऑब्जेक्ट हम सेलेक्ट कर लेंगे अकाउंट, क्योंकि इसी के डिलीशन पे हमको वो चीज़ प्रिवेंट करनी है। किस पे करनी है guys, when a record is deleted, जब अकाउंट का रिकॉर्ड डिलीट होगा। तो बिफोर रिकॉर्ड is deleted पे मुझे क्या करना है, गेट कर, कंडीशन मुझे यहाँ पे कोई भी सेट नहीं करनी, मुझे किसी कंडीशन को सेट करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हम इसके कॉन्टैक्ट को गेट कर लेंगे गाइस, गेट रिकॉर्ड्स, तो गेट रिलेटेड कॉन्टैक्ट्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट टाइप कर दोगे, कॉन्टैक्ट टाइप कर दोगे, ठीक है। कौन से कॉन्टैक्ट, जिनकी अकाउंट आईडी किसके इक्वल होगी गाइस, ये जो आपका फ्लो जिससे ट्रिगर हो रहा है उस रिकॉर्ड आईडी के। ये समझ आया ये क्या करा मैंने? तो ये मैंने क्या किया, जो रिकॉर्ड आईडी यानी कि जिस जहां से स्टार्टिंग हुई मेरी फ्लो की, जो रिकॉर्ड ट्रिगर है, ट्रिगर ट्रिगर पॉइंट है मेरा, वो कौन सा है, अकाउंट। अकाउंट से कोई स्टार्टिंग में मैंने यहाँ पे लिया था, तो रिकॉर्ड अकाउंट आईडी यानी कि यहाँ पे मैंने चेक कराया कि जो अकाउंट आईडी, अकाउंट आईडी ये कौन सी है, जो रिलेशनशिप वाली फील्ड है कॉन्टैक्ट पे, वो किसके इक्वल है, अगर उस पर्टिकुलर अकाउंट के इक्वल है, ठीक है, यानी कि वो उसके रिलेटेड कॉन्टैक्ट यहाँ पे लेके आ जाएगा इस पर्टिकुलर कंडीशन को जब हम सेट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या करा, जो रिलेशनशिप वाली फील्ड है मैं दोबारा से दिखा देता हूँ एक बार आपको।
एक बार दोबारा से समझा देता हूँ अगर थोड़ा भी कंफ्यूजिंग है तो। तो ये कॉन्टैक्ट पे जो रिलेशनशिप वाली फील्ड थी गाइस मेरी, ये अकाउंट आईडी, ठीक है, इसको मैंने किससे मैच करा है, जो मेरा अकाउंट जहाँ से ट्रिगर हो रहा है मेरा ये फ्लो उसके इक्वल है अगर, तो उसके रिलेटेड सारे कॉन्टैक्ट मेरे आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ऑल रिकॉर्ड, सारे रिकॉर्ड चाहिए मुझे उसके, ठीक है, ये मेरे आ गए। अब यहाँ पे एक डिसीजन एलिमेंट हम ले लेंगे। डिसीजन एलिमेंट हम क्यों लेंगे, कंडीशन चेक कराने के लिए, चेक रिकॉर्ड्स, ठीक है। इसका नाम रखते हैं इफ एग्जिस्ट. अगर रिकॉर्ड एग्जिस्ट करते हैं, ऐसा भी हो सकता है ना कि उस अकाउंट के कोई रिलेटेड कॉन्टैक्ट हो ही ना और हमारा ये फ्लो चले बिना मतलब, तो इसके लिए हम क्या कर लेंगे, if get related contacts is null false, यानी कि इसके अंदर वैल्यू है अगर, तो उस केस में हम क्या करेंगे, इफ एग्जिस्ट में हम क्या करेंगे, अपडेट कर देंगे। तो अपडेट में क्या करेंगे गाइस, को मैं थोड़ा सा ऊपर लेके चला जाता हूँ जिससे क्लियरली आपको दिखे। तो यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिख रहा होगा update triggering records, update related records. तो अपडेट रिलेटेड रिकॉर्ड पे जाओगे, ट्रिगरिंग रिकॉर्ड तो मेरा अकाउंट हो गया, रिलेटेड रिकॉर्ड मेरे उसके कॉन्टैक्ट हो गए। तो अपडेट, यहाँ पे मैं क्या अपडेट करूंगा गाइस, अपडेट कॉन्टैक्ट्स। आप एक बार सोचो कि यहाँ पे हम किस तरीके से सिनेरियो को कवर करने वाले हैं। तो अपडेट कॉन्टैक्ट्स पे मैं जब गया, update records related to the account record that trigger the flow, है ना, तो वो मेरे कॉन्टैक्ट्स हो गए सारे। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, अकाउंट डॉट कॉन्टैक्ट्स को मैं यहाँ पे ले लेता हूँ और इनको मैं क्या अपडेट कर दूंगा गाइज, जब वो मेरा अकाउंट डिलीट करेगा उस टाइम पे कॉन्टैक्ट डिलीट ना हो, उसको बचाने के लिए जो कॉन्टैक्ट पे रिलेशनशिप वाला फील्ड था मेरा उस पर्टिकुलर अकाउंट से, उसको मैं नल कर दूंगा, ठीक है। यानी कि सपोज मेरा ये कॉन्टैक्ट है, ठीक है, अब ये कॉन्टैक्ट कैसे पता चल रहा है मुझे किसी अकाउंट से लिंक है, जब मेरा इस पर्टिकुलर अकाउंट में कोई वैल्यू पड़ी है। अगर कोई वैल्यू नहीं पड़ी है तो ऑब्वियस सी बात है ये मेरा डिलीट नहीं होगा, तो मैं इसको नल कर दूंगा उस अकाउंट के डिलीट होने से पहले, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे अकाउंट आईडी को क्या सेट कर देंगे गाइस, नल सेट कर देंगे, ठीक है। और इसको मैं एक बार सेव कर देता हूँ, इसका नाम हम रख देते हैं प्रिवेंट कॉन्टैक्ट डिलीशन, ठीक है, सेव कर देते हैं। एक बार मैं दोबारा से गो थ्रू कर देता हूँ फ्लो का।
कि अकाउंट जब मेरा डिलीट होगा, उस डिलीट होने से पहले मैं उसके सारे कॉन्टैक्ट गेट कर लूँगा। यहाँ पे नल कंडीशन में चेक करा लूँगा कि अगर सच में उसके कॉन्टैक्ट हैं तो उस टाइम पे मैं क्या करूँगा, उन सारे कॉन्टैक्ट में जो अकाउंट आईडी वाली फील्ड है उसको ब्लैंक कर दूंगा इसके डिलीट होने से पहले, जिससे कि क्या होगा, मेरे सारे कॉन्टैक्ट डिलीट होने से बच जाएंगे। इसको मैं सेव करता हूँ, एक बार एक्टिवेट करता हूँ। अब उसको फ्रंट एंड पे जाके हम रन करके चेक करेंगे, ठीक है। पिछली बार क्या हुआ था, मैंने आपको दिखाया था कि जब मैंने डिलीट किया था अपना अकाउंट तो मेरा कॉन्टैक्ट डिलीट हो गया था। इस बार भी मैं देखता हूँ, सपोज ये कार्तिक का मैं एक अकाउंट ओपन कर लेता हूँ, इसके रिलेटेड में कोई कॉन्टैक्ट अभी नहीं है तो मैं एक नया कॉन्टैक्ट बना लेता हूँ। सपोज मैं यहाँ पे मिस्टर सचिन सिंह, ठीक है, सचिन सिंह के नाम से मैंने ये कॉन्टैक्ट बना दिया, ठीक है। इसको मैं नए टैब में ओपन कर लेता हूँ। तो पिछली बार क्या हुआ था, जब मैंने अकाउंट को डिलीट किया था तो मेरा ये कॉन्टैक्ट भी डिलीट हो गया था, क्योंकि लुकअप कास्केड डिलीट एक स्पेशल टाइप का रिलेशनशिप है अकाउंट और कॉन्टैक्ट के बीच में। बट अभी हमने फ्लो लिख दिया है, फ्लो में वो क्या करेगा कि अकाउंट को डिलीट होने से पहले नल कर देगा जो इस वाली फील्ड को, ठीक है, जिससे कि मेरा ये डिलीट होने से बच जाएगा। तो मैं इसको डिलीट करता हूँ, ये मैं डिलीट करता हूँ और उसको चेक करेंगे तो ये मेरा डिलीट हो गया। और इसको मैं देखो अभी यहाँ पे कार्तिक है, इसको मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार। ओके, तो कॉन्टैक्ट मेरा गाइस डिलीट नहीं हुआ, अकाउंट मेरा ब्लैंक हो गया। तो देखा आपने किस तरीके से हमने सेव कर लिया अपने कॉन्टैक्ट्स को डिलीट होने से बचा लिया, बल्कि वो एक स्पेशल टाइप का रिलेशनशिप था उसके बावजूद भी। तो गाइस अगर ऐसा सिनेरियो आपको मास्टर डिटेल रिलेशनशिप में आ जाए तो क्या आप इस फ्लो से कर सकते हो? एक बार मेरे को बताओगे। नहीं कर सकते हम। क्यों नहीं कर सकते? इसलिए नहीं कर सकते गाइस क्योंकि जब आप कस्टम रिलेशनशिप बनाते हो ना मास्टर डिटेल, तो उसमें ये वाला फील्ड मैंडेटरी हो जाता है आपका फिल करना, तो आप इसको ब्लैंक नहीं कर सकते। ये आप चेक कर सकते हो, एक सिनेरियो कवर कर सकते हो और कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, बने रहे मेरे साथ, सिनेरियो फोर लेके आऊँगा जल्दी। Thank you for watching.